और दोस्तों कैसे आप मेरा नाम आरुन प्रभू देसे ट्रैकिंटेक के और एक वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं जो आप बताने वाला हूँ आपको एक एंड्रोइड आप है आपको पुराना हो नया हो आपको बेचना हो खरीदना हो हर फोन पए आपको ये आप डालना चाहिए क्योंकि ये जो एक एप है शिंगल आप आपको आपके फोन के बारे में सब कुछ बटाएगा क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, क्या अच्छा है, क्या बुरा है, हार्डवेर हो, सॉफ्टवेर हो, so this is all-in-one सॉफ्टवेर to test your phone. जी हाँ, आप एक नया फोन खरीद रहे हैं, या फिर पूराना फोन खरीद रहे हैं, आप आपका पुराना फोन बेच रहे हैं, सबी जगह पे ये आप का बहुत फाइदा होगा चलिए इस वीडियो में मैं आपको बताता हूँ ये कौन सा आप है और इसे कैसे यूज करते हैं चलिए शुरू करते हैं दोस्तों हमारे वीडियो मिलने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक जरूर करें इस वीडियो के हमारे फीचर कमेंटर है राकेश खिला ली तो दोस्तों कौन सा है ये अप जो all-in-one टेस्ट करता है आपके स्मार्टफोन को Android हो या फिर iOS जी हाँ इसका नाम है टेस्ट M लेकिन इमीजेटली मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है लेकिन रुकिए पहले देखिए कैसे आपको इसको यूज करना है क्योंकि ये बहुत important है easy है कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं है लेकिन अगले 2-3 मिनिट में मैं आपको दिखाऊंगा कि आपका फोन आप कैसे पूरी तरह से test कर सकते हैं। आपका जो फोन होगा उसके उपर test M इंस्वाल करने के बाद चालू कीजिए उसे। चालू करने के बाद दोस्तों वो पूछेगा आपको run full test या फिर आपको एक quick test करनी है। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि सबसे पहले आप फुल टेस्ट कीजिए ताकि सब डीटेल्स जो है आपके फोन के आपको पता चल जाए और दोस्तो फुल टेस्ट के लिए थोड़ा वक्त लगता है about 15-20 मिनिट्स लगते हैं लेकिन आपका फोन आपके साथ होता है 24 गंटे 10-15 मिट उसके उपर भी डाल दीजिए तो चलिए दोस्तो करते हैं रन फुल टेस्ट अगर आपको अभी वक्त नहीं होगा तो आप क्विक टेस्ट कर सकते हैं रात को जबी भी आपको ये पास टाइम हो तो आप फुल टेस्ट रन कर सकते हैं बट क्विक टेस्ट में भी about 85 90% सब डीटेल्स वो देता है दोस्तो क्विक टेस्ट जो है उसको एक मिनिट से कम लगते है बूट 55 सेकंड लगते हैं तो कभी भी आप ये क्विक टेस्ट रन कर सकते हैं दोस्तो जैसे मैंने पहले का ये एस्पेशली यूसफुल होगा जब आप आपका फोन बेच रहे हो किसी को तो फिर आप दिखा सकते हैं क्योंकि यह जो सॉफ्ड़वेर है टईस्ट हैं यह सर्टिफिकेट मेर्स कर करना है यह है certificate, सबसे पहले तो दोस्तों वो करता है test screen, आपको screen को touch करना है और वो बताता है, instructions भी देता है कि क्या करना है, test your screen by swiping your finger across entire screen start, यह देखिए, अब मैं कर रहा हूँ, आपको ऐसे करना होगा आपके screen के उपर तो वो test करेगा कि भाई यह जो screen है इनकी, सब बराबर से चल रही है या नहीं, इसको complete full करना होगा आपको मैंने scratch करके रख दी पूरी, हर एक test के बाद वो कहता है कि भाई test pass हो गई या fail हो गई, good job, the touch screen check past the test, मतलब pass हो गई, earpiece, अब बोल रहा है earpiece के बारे में, चलिए, देखते हैं earpiece, listen to three numbers you hear through the receiver and run them when prompted, मतलब आप जैसे phone लेते हैं, वैसे आपको सुनना होगा, तो अब इस्ते तीन numbers यह वो आपको type करना है, 601, good job, तो यह भी चल रहा है बढ़िया, अब microphone, test your microphone, तो आपको hello बोलना पड़ेगा, hello, good job, जी हाँ, यह भी test pass हो गई, accelerometer, तो यह कह रहा है कि up and down तीन बार move कीजे, sideways तीन बार move कीजे, up and down move कीजे, sideways, good job, हो गया, accelerometer बहुत अच्छी तर से चल रहा है, चलिए अगला test करते है, Wi-Fi, connect your Wi-Fi to the trusted source, just a second, connect कर रहा है अभी, देख रहा है, test कर रहा है Wi-Fi, great job, यह भी बढ़िया चल रहा है, दोस्तों, इसी तरह total 20 tests कर सकता है, यह test M app, जैसे आपका speakers, earpiece, microphone, headphone, gyroscope, जो भी आपका motion sensors है, gyroscope, accelerometer, compass, connectivity में वो करेगा test Wi-Fi, Bluetooth, cellular, GPS बराबर से चलता है, यानि, hardware में वो test करेगा, light sensor, charger, vibration बराबर से चलता है, यानि, proximity sensor, fingerprint sensor, camera में वो देखेगा, कि front का camera कैसे चल रहा है, ठीक तरह से चल रहा है, main camera कैसे चल रहा है, LED flash कैसे चल रहा है, ऐसे 20 से भी ज्यादा test, दोस्तो, test M करता है, और आपको एक report देता है, कि आपका जो phone है, इसमें ये सब चीजे चल रही है, अच्छी तरह से चल रही है, और ये चीजे नहीं चल रही है, और दोस्तो, समझो, आपको एक-दो चीजे ऐसी दिखी आपके phone के ऊपर, जो नहीं चल रही है, तो आप जब repair center के पास जाएंगे, उनको भी आप दिखा सकेंगे, कि देखो, मैंने बाकी सब test किया है, सिर्फ यही चीजे बराबर से नहीं चल रही है, touch नहीं चल रहा है, screen नहीं चल रहा है, या भी GPS नहीं चल रहा है, उस हिसाब से service center वाले लोगों को भी पता चलेगा exactly problem क्या है आपके phone के साथ, दोस्तो, सब test के साथ और भी features देता है, जैसे आप internet speed क्या है, आपके phone का वो test कर सकते है, battery का info क्या है, आपका जो phone है, उसमें RAM कितनी है, storage कितना है, वो बाकी सब जो resolution क्या है, PPI density क्या है, performance कैसे है, CPU कौन सा है, ये सब चीजे भी, ये जो test M app है, ये देता है, तो main उसका सब tests है, certificate देना है, बट साथ में बहुत सारी दूसरी information भी देता है, साथ में दोस्तों, ये app जो है, आपको ये भी बताएगा, कि समझी आपका एक या दोस्तों, जैसे मैंने का, certificate बहुत important है, आप save करके रख सकते हैं, किसी को भी जब आपका phone बेच रहे हो, या फिर खरीद रहे हो किसी के पास से, तो आपको उनको बोलो कि भाई, ये test M जो app है, ये install कीजे और मुझे दिखाईए, सब चल रहा है कि नहीं, 10-15 मिनिट में किसी और के phone का कच्चा चिठा आपके सामने आ जाएगा, आपको एक certificate मिल जाएगा, कि भाई, हाँ, ये चल रहा है, ये नहीं चल रहा है, तो दोस्तों, जरूर बताईए, आपको ये test M app कैसे लगा, जैसे मैंने का Android पर भी है, iOS पर भी है, और नीचे मैंने link दी हुई है, दोस्तों, मेरा काम है आप तक ऐसे apps पहुचाना कि जो आपको मदद करे, आपके phone के बारे में ज्यादा पता चले, और अगर कोई खरीदने का decision ले रहे हैं, तो correct decision ले, ये मेरा काम है, आप जरूर बताईए हमें आपको वीडियो ये कैसे लगा, अगर अच्छा लगा तो like जरूर कर दिएगा और अपने दोस्तों के साथ